हाँ तो प्यारे बच्चों, आज हम आपको लेकर चलते हैं शब्दों की मंडी में, अक्षरों की मंडी में। देखिए कितने सारे अक्षर सजे हुए हैं यहाँ पर। क भी है, प भी है, ग भी है, ट भी है, फ भी है और इतनी सारी मात्राएं भी है। अब आप लोगों के ऊपर है, आप लोगों को जो शब्द बनाने हैं इन अक्षरों को जोड़कर बनाते जाइए। जो भी आपको बनाना है बनाइए, आपकी इच्छा, आपकी स्वतंत्रता है ना। और उन शब्दों का कुछ मीनिंग रहे तो और भी अच्छी बात होगी। फिर शब्दों को जोड़ जोड़ कर हम वाक्य बनाएंगे, वाक्यों को जोड़ जोड़ कर हम कहानी बनाएंगे, कहानी के साथ साथ कविताएं भी बनाएंगे और बहुत कुछ सीखेंगे। ठीक है। हाँ तो चलिए अब च की हम बारह खड़ी देखते हैं। सबसे पहले ये च आ गया आपके पास, और च से चम्मच, च से आप बहुत सारे शब्द बना सकते हैं। अब सबसे पहले च के आगे हमने आ की मात्रा लगा दी, तो क्या बन गया? चा, च चा। अब इसके के सामने च चा छोटी ई की मात्रा लगा देते हैं। ये पल्ला जो है पीछे से बाहर निकला, तो क्या बन गया? ची। च चा ची। अब हम लगाते हैं बड़ी ई की मात्रा, तो क्या बन जाएगा? छी। च चा ची छी। फिर हम लगाते हैं छोटा ऊ की मात्रा, तो क्या बन जाएगा? चू। ये बन गया चू। फिर आगे हम लगाते हैं अब बड़ा ऊ की मात्रा, तो क्या बन गया? चू। फिर लगाते हैं ए की मात्रा, ये हमने लगा दी ए की मात्रा, तो क्या बन गया? चे। फिर लगाएंगे हम ए की मात्रा, तो क्या बन जाएगा? चै। फिर ओ की मात्रा, ओ की मात्रा के लिए एक डंडा चाहिए और ऊपर में पेड़ लगाना है, चो। फिर आ जाइए औ की मात्रा, क्या लग जाएगा? चौ। फिर इसके ऊपर एक बिंदी लगा दीजिए, क्या बन गया? चम। फिर इसके बाद दो बिंदी बगल में लगा दीजिए, तो ये हो गया आपका चाहा। ठीक है, तो इसी तरीके से आप अलग-अलग शब्द अक्षर लीजिए और उसमें इन सारी मात्राओं को जोड़ते जाइए, तो आपकी बारह खड़ी बन जाएगी। ठीक है, जैसे कोई और भी अक्षर ले लेते हैं। आपने झूला देखा, झ यहाँ पर आ लगाया झा, छोटी ई लगाओगे तो क्या बन जाएगा? झी। फिर बड़ी ई लगाएंगे तो क्या बन जाएगा? झी। छोटा ऊ लगाएंगे तो क्या बन जाएगा? झू। और बड़ा ऊ लगाएंगे तो क्या बनेगा? झू, झूला, है ना। फिर उसी तरीके से ए की मात्रा लगाएंगे तो क्या बनेगा? झे। ए की मात्रा लगाएंगे तो क्या बनेगा? झै। फिर ओ की मात्रा लगाएंगे तो क्या बनेगा? झो। और औ की मात्रा लगाएंगे तो क्या बनेगा? झौ। और बिंदी लगाएंगे तो क्या बन जाएगा? बिंदी आपको ऊपर लगाना है, झम। और बिंदी जब हम साइड में लगाते हैं, बगल में लगाएंगे इसके, तो क्या बन जाएगा? झहा। तो इस तरह से सारे शब्दों की आपको 12 खड़ी बनानी है, सारे अक्षरों की 12 खड़ी बनानी है। ठीक है, तो खुद भी मजा कीजिए और सारे अक्षरों पर मात्राएं लगाइए अलग-अलग और उनकी 12 खड़ी बनाइए। ओके, धन्यवाद।